बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, welcome back to my channel. आज हम आपको बहुत ही खूबसूरत बाउ स्टिच पे बनी हुई Crochet Triangle Shawl बनाना बताएंगे। और ये जो प्यारा सा पैटर्न है इंशाल्लाह आपको स्टेप बाय स्टेप हम बनाना बताएंगे, तो बिगनर्स भी इजीली इसको बना सकेंगे। और आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट होती है, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, चैनल पे फर्स्ट टाइम है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले टाइम में भी आपको इस तरीके के लेटेस्ट डिज़ाइन सीखने को मिलते रहें। ओके, तो यहाँ पे जो हमने वूल यूज़ की है, टू प्लाई की वूल है, लाइट वेट की है, सॉफ्ट भी है और इसमें जो है वूल का वेट भी कम होता है, तो बहुत ही अच्छा सा लुक आता है। तो आपको यही रिकमेंड करेंगे कि आप अगर Shawl बना रहे हैं तो लाइट वेट की वूल इसमें यूज़ करेंगे तो बहुत ही अच्छी आपकी जो Shawl है बनेगी। ठीक है, तो यहाँ पे हम आपको वूल दिखा देती हैं। देखिए टू प्लाई की वूल है, इसमें हमने जो Crochet हुक यूज़ किया है 2.5 mm का यूज़ किया है। आप इसमें 2 mm का Crochet हुक भी यूज़ कर सकते हो। देखिए अब हम इसमें स्लिप नोट लगाएंगे और फिर काउंट करके हमें सिक्स चैन लेनी है। One two three four five six, six chain आपने लेके फर्स्ट वाली चैन में बिना बल के आपको फर्स्ट वाली चेन में Crochet को डालना है। स्लिप स्टिच से आपने इन सिक्स चैन को लॉक कर लेना है, तो एक चैन रिंग जो है वो आपकी बन जाएगी। ओके, अब इसी चैन रिंग में आपको अपना वर्क बनाना है। वन टू थ्री, और जो थ्री चैन है ये हमारा as a first double crochet count होगा। Crochet के ऊपर बल लगा के सेम हमें चेन सर्कल में डालना है। अब देखिए पहले हमें एक लूप में से ओवर करना है, फिर दो दो करते हुए हमें दो बार में लूप्स जो हैं वो ओवर करनी है, यानी कि हमें सिंपल जो ट्रिपल Crochet है वो बनाना है। पहले देखिए एक लूप में से ओवर किया, अब हमें दो लूप में से ओवर करना है। लास्ट में भी दो ओवर, दो लूप में से ओवर करेंगे तो हमारा ट्रिपल Crochet बन जाएगा। Crochet के ऊपर बल लगा के सेम इसी चेन रिंग में डाल के एक और ट्रिपल Crochet हम बना लेंगे, तीन हो जाएंगे। थ्री चेन को साथ में काउंट करेंगे तो हमारे थ्री ट्रिपल Crochet बन चुके हैं। अब बीच में हमें चेन लगानी है, one two three, three chain लगा के Crochet के ऊपर बल लगाना है और सेम इसी चेन सर्कल में हम डाल के एक और ट्रिपल Crochet बनाएंगे। ये दो हो जाएंगे। पहले एक में से ओवर करेंगे, फिर दो दो करते हुए हमें दो बार में अपने लूप्स ओवर करनी है। तो यहाँ भी हमें तीन ट्रिपल Crochet बना लेनी है। देखिए तीन हमने बना लिए। अब बीच में फिर से हमें तीन चेन लेनी है, वन टू थ्री, Crochet के ऊपर बल लगाना है और सेम इसी चेन सर्कल में डाल के तीन ट्रिपल Crochet हमें और बना लेनी है। ओके, यहाँ पे देखिए हमारी तीन डिज़ाइन कंप्लीट हो चुकी हैं। तीन ट्रिपल Crosia, बीच में तीन चैन, अगेन तीन ट्रिपल Crosia, तीन चैन और फिर से हमने लास्ट में भी थ्री ट्रिपल Crosia बना लिए हैं। अब फोर चैन लेके वर्क को दूसरी साइड पे टर्न करना है। चार चैन लेके Crochet के ऊपर बल लगाना है और आपको जो फर्स्ट वाला गैप दिख रहा है थ्री चैन का, इसमें डाल के हम अगेन हमें थ्री ट्रिपल Crosia बना लेनी है। दो हो गए और ये लास्ट में तीन। पहले एक लूप में से ओवर करेंगे, फिर दो दो करते हुए हमें दो बार में लूप्स ओवर करनी है। देखिए हमारे थ्री ट्रिपल Crochet कंप्लीट हो चुके हैं। One two three, three chain लगा के बीच में सेम इसी गैप में, फर्स्ट वाले गैप में हमें फिर से थ्री ट्रिपल Crosia कंप्लीट करनी है। एक हो गया, वापस इसी सर्कल में डालेंगे। पहले एक लूप में से ओवर करेंगे, फिर दो दो लूप्स ओवर करते हुए हमें दो बार में लूप्स ओवर करेंगे। तो टोटल तीन बार हमने अपने लूप्स ओवर किए हैं ट्रिपल Crosia में। तो एक हमारा कॉर्नर बन जाएगा, कॉर्नर का ये डिज़ाइन है। अब इसके बाद बीच में वन टू थ्री, थ्री चैन लगा के नेक्स्ट जो गैप है, सेकंड वाला जो गैप है, इसमें भी हमें कॉर्नर वाला डिज़ाइन बनाना है, यानी तीन ट्रिपल Crosia, बीच में तीन चैन और अगेन हमें तीन और ट्रिपल Crosia बना के सेकंड जो कॉर्नर है वो बना लेना है। इस तरीके से वन टू थ्री, वापस इसी गैप में डालेंगे। पहले एक लूप में से ओवर करेंगे, फिर दो दो करते हुए दो बार में लूप्स ओवर करेंगे। तो टोटल तीन बार हमें लूप्स ओवर करनी है। तीन ट्रिपल Crosia हम बना लेंगे सेकंड कॉर्नर पे, यानी कि टोटल छः ट्रिपल Crosia हो जाएंगे बीच में तीन चैन लगा के। तो सेकंड कॉर्नर भी हमारा कंप्लीट हो चुका है। One two three four, four chain लगा के हम वर्क को दूसरी साइड पे टर्न करके सेम कॉर्नर वाला डिज़ाइन जो है कॉर्नर के ऊपर बना लेंगे। देखिए थर्ड रो में भी हमने सेम कॉर्नर के ऊपर कॉर्नर वाला ही डिज़ाइन बना लिया है। अब बीच में तीन चैन लगा के देखिए जो हमने ये वाली तीन चैन का गैप लिया था बीच में, अब इसकी सेंटर वाली चैन में Crochet के ऊपर बल लगा के हमें डालना है Crochet को, ट्रिपल Crochet बनाएंगे। बीच में देखिए हमारा ट्रिपल Crochet बन चुका है। अब हमें तीन चैन लगानी है, वन टू थ्री। और नेक्स्ट जो हमारा सेकंड वाला कॉर्नर है इसमें हमें अगेन कॉर्नर वाला ही डिज़ाइन बनाना है। कोई चेंज नहीं है, सिंपल आपको दोनों साइड पे जो कॉर्नर है सेम कॉर्नर के ऊपर कॉर्नर वाला ही डिज़ाइन बनाना है, यानी छः ट्रिपल Crosia बीच में तीन चैन लगा के हमें कॉर्नर बनाना है।
तो तीन ट्रिपल Crosia बनाने के बाद हमें आ, एक और ट्रिपल Crosia बना लेंगे, तीन हो जाएंगे। तीन ट्रिपल Crosia बनाने के बाद बीच में तीन चैन लगाएंगे और तीन ट्रिपल Crosia अगेन हमें सेम इसी गैप में बना लेनी है। तो हमारा कॉर्नर जो है यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा। देखिए दोनों कॉर्नर पे हमने छः ट्रिपल Crosia और बीच में तीन चैन लेके बनाया है। बीच में हमने वन ट्रिपल Crosia बनाया है और फर्स्ट साइड पे भी तीन चैन का गैप लिया है, सेकंड साइड पे भी तीन चैन का गैप लिया है। अब हमें चार चैन लगा के वर्क को दूसरी साइड पे टर्न करना है और सेम कॉर्नर के ऊपर कॉर्नर वाला ही डिज़ाइन बनाना है। इसमें कोई चेंज नहीं है, बनाना भी इसको आसान है। फोर्थ रो का हमने फर्स्ट कॉर्नर बना लिया है। अब इसके बाद हमें बीच में तीन चैन का गैप लेना है। थ्री चैन लगा के जो हमने बीच में ट्रिपल Crosia बनाया है, अब इसमें हम Crosia डालेंगे ऊपर वाले स्टिच में। तो पहले एक ट्रिपल Crosia हम बनाएंगे, एक लूप में से ओवर किया, अब दो दो करते हुए हमें दो बार में अपने लूप्स ओवर कर लेनी है। तो ट्रिपल Crosia हमारा बन चुका है। अब हमें वन टू थ्री फोर बीच में फोर चेन लगा के Crosia के ऊपर बल लगाना है और सेम इसी स्टिच में एक और ट्रिपल Crosia बना लेना है। तो ये जो हम गैप बना रहे हैं, दो ट्रिपल Crosia और बीच में चार चैन, नेक्स्ट रो में हम इसी में अपना डिज़ाइन बनाएंगे, ठीक है। तो हमने यहाँ पे बना लिया है। अब हमें तीन चैन लगा के Crosia के ऊपर बल लगाना है और जो हमारा सेकंड कॉर्नर है, पहले हमें थ्री ट्रिपल Crosia बनानी है, फिर बीच में तीन चैन लगा के थ्री और ट्रिपल Crosia बना के अपना जो कॉर्नर है वो कंप्लीट कर लेना है। थ्री ट्रिपल Crosia बना ली है। अब हमें बीच में one two three three chain लगा के सेम गैप में Crosia को डालना है। अगेन हमने थ्री ट्रिपल Crosia और बना के अपना कॉर्नर कंप्लीट कर लिया है। अब इसके बाद इसकी फिफ्थ रो बनाएंगे। तो पहले आपको चार चैन लगा के वर्क को दूसरी साइड पे टर्न करना है और अपना जो कॉर्नर है वो कंप्लीट कर लेना है। फिफ्थ रो का हमारा फर्स्ट कॉर्नर यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। अब देखिए हम इसमें फिफ्थ रो में डिज़ाइन डालना स्टार्ट करेंगे। ध्यान से आपको देखना है, जैसे ये क्यूट सा बाउ डिज़ाइन हमारा बना हुआ है सेम वैसे आपको बनाना बताएंगे। तो पहले आपको थ्री चेन लगानी है और ये फिफ्थ रो है, तो फिफ्थ रो में हम अपना साइड से एक डिज़ाइन इंक्रीज़ भी कर लेंगे। तो तीन चेन लगा के बीच वाली चेन में, सेंटर वाली चेन में आपको ट्रिपल Crochet बनाना है, क्योंकि पहले हमें एक ट्रिपल Crochet बनाना होता है, फिर सेकंड रो में हम जो वी डिज़ाइन वाली गैप है वो बनानी होती है, फिर थर्ड रो में हम डिज़ाइन बनाते हैं। तो पहले हम इसी रो में एक डिज़ाइन अपना इंक्रीज़ कर लेंगे, थ्री चेन लगाएंगे और नेक्स्ट जो हमने ये वाला गैप बनाया है, आप इसके फर्स्ट वाला जो हमारा ट्रिपल Crochet है इसके नीचे से हमें Crochet डालना है। फिर से ध्यान लगा के देखना है आपको। देखिए हमने नीचे से Crochet डाला है और लंबाई की शेप में हमें बिना ओवर किए हुए लूप लेनी है। एक हो गया, दो, तीन, चार, पाँच और लास्ट में छः। सिक्स टाइम में आपने ये लंबाई की शेप में लूप लेने हैं बिना ओवर किए। अब हम इसको दो दो करते हुए ओवर करेंगे। ओवर करते हुए हमें ऊपर की साइड तक अपने वर्क को लेके आना है। तो दो दो लूप्स आपने एक साथ निकालते जाना है। Crochet के ऊपर बल लगा के पहले हम फर्स्ट वाले दो लूप लेंगे, इस तरीके से ओवर करके आप इसको बंद कर लेंगे और सेकंड जो हमारे दो लूप हैं ये वाले, अब इसे ओवर करना है। तो दो दो करते हुए हमें सिक्स टाइम में अपने लूप्स ओवर कर लेने हैं। सारे लूप हमने ओवर कर लिए हैं। देखिए one two three four five six, six time में हमने दो दो करते हुए अपने लूप ओवर कर लिए हैं। अब लास्ट में Crochet में दो लूप हैं, दोनों को एक साथ हम निकाल देंगे। तो देखें बीच में भी हमारी तीन चैन ही आ जाएंगी। दो चैन लेके हमने डिज़ाइन को बनाया था। जब हमने डिज़ाइन को कंप्लीट कर लिया, दो लूप थे Crochet में, दोनों को एक साथ हमने ओवर किया है, तो एक चैन और बन जाएगी, तो तीन पूरी हो जाएंगी। ठीक है, अब दो चैन लगा के आ, हमें देखिए वर्क को इस तरीके से सीधा कर लेना है और जो चार चैन की बीच वाली गैप है इसमें डाल के सिंगल Crochet बना लेंगे। दो चैन लेके हमने बीच वाले गैप में सिंगल Crochet बना लिया है। अब हमें क्या करना है, सेंटर में देखिए आपको ये छोटा सा गैप दिख रहा है ये वाला। अब Crochet के ऊपर बल लगा के इसी छोटे से स्टिच में डालेंगे बीच वाले में और फाइव टाइम में लूप्स लेंगे। पुफ डिज़ाइन हम बनाएंगे तो फाइव टाइम में हमें लूप्स लेके Crochet में लेते जाना है। दो बार हमने बना लिए, तीन, चार और लास्ट में ये पाँच। तो फाइव टाइम में आपने लूप्स लेनी है और सारे लूप्स एक ही बार आपने ओवर कर लेनी है। तो हमारा बीच वाला जो पफ डिज़ाइन है कंप्लीट हो जाएगा इस तरीके से।
हमारा जो पुफ डिज़ाइन है वो बन चुका है। अब फिंगर की मदद से जो हमारे बीच वाले फोर चैन की गैप थी हम निकाल लेंगे इससे। आप देखें ये फोर चैन की गैप है बीच वाली, इसी में Crochet डाल के हम पहले सिंगल Crochet बनाएंगे। इसके बाद हमें, अ, सेम डिज़ाइन सेकंड साइड पे बनाना है। जैसे हमने फर्स्ट साइड पे बनाया है ना, दो चैन लगा के, अ, सेकंड साइड का ये हमारा ट्रिपल Crochet है, इसके नीचे से हमें Crochet को डालना है। फिर से देख लीजिए, ये ट्रिपल Crochet है सेकंड साइड का, हमने नीचे से Crochet डाल के, अ, one two three four five and six, six time में अपने लूप्स लिए हैं। अब दो दो करते हुए हमें सारे लूप्स ओवर कर लेनी है। देखिए एक हो गया, अब इसको बंद करेंगे और पीछे वाले जो दो लूप हैं वो ओवर कर लेंगे इस तरीके से, तो दो हो जाएंगे। ये तीन बार, चार बार, पांच बार और लास्ट में ये छः बार। सिक्स टाइम में लूप्स ओवर कर लिए हैं। अब इसको बंद कर लीजिए। तो सेकंड साइड पे भी सेम हमने डिज़ाइन बनाया है। तो हमारा फर्स्ट जो बाउ डिज़ाइन है कंप्लीट हो चुका है।
अब इसके बाद हमें दो चैन लगानी है, वन टू, दो चैन लगा के देखिए Crochet के ऊपर बल लगाना है और साइड से हमारी जो तीन चैन की गैप थी, जैसे हमने फर्स्ट साइड पे अपना एक डिज़ाइन इंक्रीज़ किया है, सेम हमें सेकंड साइड पे भी अपना एक ट्रिपल Crochet जो है वो इंक्रीज़ कर लेना है। दोनों साइड पे हमें ट्रिपल Crochet की जो डिज़ाइन है इंक्रीज़ कर लेनी है। पहले एक लूप में से ओवर करना है आपको, फिर इसके बाद दो दो करते हुए हमें दो बार में लूप्स ओवर करनी है। तो टोटल हमने तीन बार में लूप्स ओवर किए हैं ट्रिपल Crochet में। अब तीन चैन लगा के जो हमारा आ, ये वाला कॉर्नर है सेम डिज़ाइन का हम बना लेंगे। पहले तीन ट्रिपल Crochet बनाएंगे, फिर इसके बाद हमें तीन चैन का बीच में गैप लेके तीन और डबल ट्रिपल Crochet बना लेनी है। तो कॉर्नर कंप्लीट करके हमने चार चैन लगा ली हैं। फोर चैन लगा के Crochet के ऊपर बल लगा के सेम हमें कॉर्नर वाले गैप में कॉर्नर वाला ही डिज़ाइन बनाना है। सो सिंपल। तो कॉर्नर बनाने के बाद हम नेक्स्ट आपको बनाना बताएंगे। पहले हम कॉर्नर कंप्लीट कर लेते हैं। तो गाइस कॉर्नर बनाना तो जैसे हमने आपको पहले भी गाइड किया बहुत सिंपल है, बस आप एक से दो बार जब बना लेंगे तो बहुत ईज़िली इसको बना सकेंगे। तो कॉर्नर हमारा कंप्लीट हो चुका है, हमने तीन चैन भी बना ली हैं।
अब ध्यान लगा के आपको देखना है। देखिए जो हमने ट्रिपल Crochet इंक्रीज़ किया था, अब इसी स्टिच में हम डालेंगे, यानी कि ट्रिपल Crochet के ऊपर वाले स्टिच में हम डाल के पहले एक ट्रिपल Crochet बना लेंगे।
फिर इसके बाद बीच में हमें फोर चैन लगानी है। One two three four, four chain लगा के सेम स्टिच में हम डालेंगे यहाँ पे। और डिज़ाइन के लिए जो हम वी शेप का जो बीच वाला गैप बना रहे हैं इस तरीके से हम बना लेंगे। ठीक है, दो ट्रिपल Crochet बीच में फोर चैन लगा लेंगे। फिर इसके बाद हमें थ्री चैन लगानी है। थ्री चैन लगा के जो हमने अपना बाउ डिज़ाइन कंप्लीट किया है, सेंटर में जो हमने पफ डिज़ाइन अपना बनाया है ये वाला, अब इसी पफ डिज़ाइन के ऊपर वाले स्टिच में हमें डाल के एक ट्रिपल Crochet बना लेना है। यहाँ पे डालेंगे, ध्यान से आपको देखना है हर स्टेप को, आप जब अच्छे से देखेंगे समझेंगे तो इंशाल्लाह ईज़िली इसको बना सकेंगे। तो यहाँ पे ट्रिपल Crochet कंप्लीट हो चुका है। वन टू थ्री, थ्री चैन लगा के नेक्स्ट जो हमारा ट्रिपल Crochet है सेकंड साइड का, इसके ऊपर पहले हमें ट्रिपल Crochet बनाना है। फिर इसके बाद one two three four, four chain बीच में लगा के सेम इसी स्टिच में एक और ट्रिपल Crochet हम कंप्लीट कर लेंगे। तो दोनों साइड पे हमने डिज़ाइन के लिए अपने गैप बना लिए हैं। अब इसके बाद एक दो तीन, तीन चैन लगा के हमें सेकंड कॉर्नर को कंप्लीट करना है। तो कॉर्नर तो सेम तरीके से ही बनेगा। ध्यान से देखिए, हमने ये वाली रो भी कंप्लीट कर ली है। अब हमारे डिज़ाइन के लिए दो गैप बने हैं। फर्स्ट हमारा एक डिज़ाइन बना था, अब इसमें हमारे दो डिज़ाइन के गैप बन चुके हैं। अब इसके बाद नेक्स्ट जो हम रो बनाएंगे, वर्क को टर्न करके सीधी साइड पे हम लाएंगे, तब हम इसमें इसी गैप, दोनों गैप में हम डिज़ाइन अपना जो बाउ डिज़ाइन है वो बनाना आपको बताएंगे। ठीक है, फोर चैन लगा के हमने वर्क को दूसरी साइड पे टर्न कर लिया है। अब इसके बाद हम कॉर्नर को कंप्लीट करेंगे। सिक्स ट्रिपल Crochet, बीच में थ्री चैन लेके हमारा कॉर्नर बन चुका है। हमने तीन चैन भी लगा ली हैं। अब Crochet के ऊपर बल लगाना है और साइड से जो हमने तीन चैन का गैप लिया था इसमें हमें फिर से दो रो के बाद हम जो है इसमें डिज़ाइन अपना इंक्रीज़ करेंगे। तो दो रो बनाने के बाद ही आपको दोनों साइड पे, कॉर्नर की दोनों साइड पे जो तीन चैन की गैप है इसमें सेंटर वाले स्टिच में डाल के ट्रिपल Crochet बनाना है। फिर इसके बाद हमें दो चैन लगानी है। दो चैन लगा के नेक्स्ट जो हमारा गैप है इसमें हम अपना जो बाउ डिज़ाइन है वो बनाएंगे। तो Crochet को आपने फर्स्ट ट्रिपल Crochet के नीचे से डालना है। One two three four five and six, six time में आपने लूप लेनी है और फिर दो दो करते हुए सारे लूप सिक्स टाइम में आपने ओवर करनी है। टोटल हमारे पास बारह लूप हो जाएंगे। तो हम दो दो करते हुए सिक्स टाइम में अपने लूप्स ओवर करके अपने वर्क को ऊपर की साइड तक बनाते हुए लेके आना है।
फर्स्ट साइड का हमारा डिज़ाइन कंप्लीट हो चुका है। वन टू दो चैन लगाएंगे और बीच वाली जो फोर चैन की हमारी गैप है इसमें डाल के हम सिंगल Crochet पहले बना लेंगे। सिंगल Crochet बन-, बनाने के बाद हमें Crochet के ऊपर बल लगाना है और देखिए सेंटर वाला ये छोटा सा आपको जो स्टिच दिख रहा है बीच वाला, आप इसी में Crochet के ऊपर बल लगा के Crochet को हम डालेंगे। फाइव टाइम में अपने लूप्स लेंगे। हमारा, अ, जो पफ डिज़ाइन है वो कंप्लीट होगा। फाइव टाइम में अपने लूप्स लेने हैं। वन टू दो बार हमने ले लिए, ये थ्री फोर एंड फाइव। फाइव टाइम में हमारे लूप्स बन चुके हैं। अब सारे लूप्स एक ही बार आपने ओवर इस तरीके से करके इसको बंद कर लेना है। आप देखिए बीच वाली जो फोर चैन की गैप है थोड़ी सी आपको आ, सही से नहीं दिख रही, तो हम फिंगर की मदद से इसको साइड से निकाल देंगे। अब इसी फोर चैन की गैप में हम Crochet डालेंगे और सिंगल Crochet पहले बनाएंगे, फिर इसके बाद वन टू दो चैन लगा के सेकंड साइड का जो हमारा ट्रिपल Crochet है इसके नीचे से हमें Crochet डालना है इस तरीके से। एक हो गया, एक बार लूप्स लिया, दो तीन चार पाँच और लास्ट में ये छः। छः टाइम में हमने लूप्स लिए हैं। अब दो दो करते हुए हमें दो बार में, सॉरी दो दो लूप्स ओवर करते हुए हमें सिक्स टाइम में अपने लूप्स जो हैं वो ओवर करके सेकंड साइड का जो डिज़ाइन है वो कंप्लीट कर लेना है। ओके, आई होप आपको अच्छे से समझ में आ रहा होगा कि किस तरीके से हम आपको गाइड कर रहे हैं। फिर भी अगर आपको डिज़ाइन समझने में दिक्कत लगे तो आप वीडियो को एक से दो बार वॉच कर लीजिए और पहले आपने रफ थ्रेड पे इस तरीके का जो डिज़ाइन है वो ट्राई कर लेना है। जब आप एक से दो रो बना लेंगे इंशाल्लाह आपको डिज़ाइन अच्छे से समझ में आ जाएगा। फिर आप न्यू थ्रेड लेके उस पर बनाना स्टार्ट कर सकते हो। ओके, हमारा डिज़ाइन कंप्लीट हो चुका है। अब हमें दो चैन लगानी है। दो चैन लगा के देखिए आपको ये वाला जो डिज़ाइन के ऊपर ट्रिपल Crochet बना हुआ है इसके ऊपर सेम हमें ट्रिपल Crochet ही बनाना है इस तरीके से। तो डिज़ाइन जहाँ पे भी हमारा बनेगा उसके ऊपर हमें दो रो तक बीच में ट्रिपल Crochet ही बनाना है। जब हम इसकी थर्ड रो में आएंगे तब हम इसमें डिज़ाइन का जो गैप बनता है वो बना लेंगे। ठीक है, दो चैन लगाएंगे और नेक्स्ट जो हमारा चैन वाला गैप बना हुआ है अब इसमें सिक्स टाइम में लूप्स लेके दो दो करते हुए हमें ओवर कर लेनी है। अपने वर्क को ऊपर की साइड तक लेके आना है।
फर्स्ट साइड का हमारा डिज़ाइन कंप्लीट हो चुका है। अब हमें दो चैन लगा के फोर चैन का जो हमारा सेंटर वाला गैप है इसमें डाल के सिंगल Crochet बनाना है। सिंगल Crochet बनाने के बाद Crochet के ऊपर बल लगा के सेंटर में आपको पफ डिज़ाइन बनाना है। फिर सेकंड साइड का डिज़ाइन कंप्लीट कर लेना है तो हमारा डिज़ाइन बन जाएगा इस तरीके से। अब हमें दो चैन लगानी है और साइड से आपको ये तीन चैन की जो गैप दिख रही है इसकी सेंटर वाली चैन में हम ट्रिपल Crochet बनाएंगे तो हमारा एक डिज़ाइन यहाँ पे भी इंक्रीज़ हो जाएगा। अब इसके बाद हमें थ्री चैन लगा के Crochet के ऊपर बल लगाना है और सेम कॉर्नर वाला जो डिज़ाइन है कॉर्नर के ऊपर बना लेना है। तो यहाँ पे देखिए पहले हमारी एक डिज़ाइन थी, बाउ डिज़ाइन की जो ये वाली डिज़ाइन है एक थी, इसके बाद दो रो के बाद हमारी दो डिज़ाइन बीच में बन चुकी हैं। ओके, अब इसके बाद हमें फोर चैन लगानी है। कॉर्नर हमारा बन चुका है, फोर चैन लगाएंगे और वर्क को दूसरी साइड पे टर्न कर लेंगे और सेम कॉर्नर के ऊपर हम कॉर्नर बना लेंगे। तीन चैन हमने बना ली है। कॉर्नर बनाने के बाद आप देखें यहाँ पे हमारा ट्रिपल Crochet बना हुआ है। तीन चैन लेके हम इसी स्टिच में डाल के इसके ऊपर ट्रिपल Crochet बनाएंगे। फिर इसके बाद बीच में हमें फोर चैन लगानी है। सेम स्टिच में एक और ट्रिपल Crochet बना लेंगे। तो देखिए डिज़ाइन के लिए आपको इस तरीके के पहले सेकंड रो में गैप लेने होते हैं। फिर इसके बाद तीन चैन लगा के जो हमारी दो डिज़ाइन कंप्लीट हुई है ना, अब इसके ऊपर हमें एक ट्रिपल Crochet बना लेना है। सेंटर वाला जो हमारा पफ डिज़ाइन था इसी स्टिच में डाल के हमने ट्रिपल Crochet बनाया है। वन टू थ्री, थ्री चैन लगा के नेक्स्ट देखें डिज़ाइन के ऊपर हमने दो रो तक अपनी जो है ट्रिपल Crosia की डिज़ाइन बनाई थी। अब जो हमारी ये थर्ड रो है अब इसमें हम डिज़ाइन का गैप लेंगे। दो रो आपको इस तरीके से डिज़ाइन के ऊपर ट्रिपल Crochet की बनानी है, डिज़ाइन बनानी है। अब जो ये हमारे थर्ड रो है इसमें हमें एक ट्रिपल Crochet, बीच में फोर चैन और सेम इसी स्टिच में एक और ट्रिपल Crochet बना लेंगे। तो सेकंड भी हमारा डिज़ाइन के लिए गैप बन चुका है। तीन चैन लगाएंगे। नेक्स्ट जो हमारा डिज़ाइन का सेंटर वाला पफ डिज़ाइन है इसमें हम डाल के अपना ट्रिपल Crochet बना लेंगे। तो देखें जहाँ पे हमारी डिज़ाइन बनी हुई थी उसके ऊपर तो हमने दो रो के बाद अपना डिज़ाइन वाला गैप बना लिया ये वाला। और जहाँ पे देखें अभी हमारी डिज़ाइन कंप्लीट हुई है, आ, जो दो डिज़ाइन हमारी कंप्लीट हुई थी ना, अब इसके ऊपर पहले आपने एक रो में ट्रिपल Crochet बनाना है और साइड पे जो हमारा ट्रिपल Crochet बना हुआ है इसके ऊपर हम डिज़ाइन के लिए अपना गैप बना लेंगे। तो इस रो को भी आपने ध्यान लगा के देखना है। देखिए तीन हमारे डिज़ाइन के गैप इस रो में बन चुके हैं।
अब हमें फोर चेन लगा के वर्क को दूसरी साइड पे टर्न करके अपना कॉर्नर पहले कंप्लीट करना है। फिर इसके बाद जहाँ पे हमारे तीन गैप बने हुए हैं डिज़ाइन के लिए हम गैप बनाएंगे। तो देखिए जब हम डिज़ाइन बनाते हैं ना, ठीक है, दो रो के बाद थर्ड रो में हम डिज़ाइन बनाते हैं, तब हमें साइड से एक ट्रिपल क्रोशा अपना इंक्रीज़ करना होता है ताकि हमारा डिज़ाइन जो है वो बढ़ सके। इस तरीके से ही बढ़ाना है। दो रो बना के थर्ड रो में जब आप आएंगे ना तब हमें एक ट्रिपल क्रोशा साइड से बढ़ाना होता है। फिर दो चेन लगा के नेक्स्ट जो हमारा गैप डिज़ाइन का बना हुआ है हमें सिक्स टाइम में अपने लूप्स लेनी है। फिर दो दो करते हुए हमें सिक्स टाइम में ओवर करके अपना सेक फर्स्ट साइड का डिज़ाइन बना लेना है। इस तरीके से लास्ट में भी हमें दो लूप ओवर कर लेनी है। इसको बंद करके अब हमें दो चेन लगानी है, वन टू, और सेंटर वाला जो हमारा फोर चेन का गैप है इसमें डाल के हम सिंगल क्रोशा बनाएंगे। फिर इसके बाद क्रोशा के ऊपर बल लगा के सेंटर वाला ये वाला जो स्टिच है इसमें हम अपना जो पफ डिज़ाइन है वो कंप्लीट करके सेकंड साइड पे भी हम अपना डिज़ाइन बना लेंगे। तो बहुत ही सिंपल है। ओके, देखिए हमने पफ डिज़ाइन अपना बना लिया है। अब बीच वाली जो फोर चेन की गैप है इसमें डाल के सिंगल क्रोशा बना लेंगे। सिंगल क्रोशा बनाने के बाद दो चैन आपको लगानी है। दो चैन लगा के क्रोशा के ऊपर बल लगाना है। सेकंड साइड का ये हमारा ट्रिपल क्रोशिया है, सेम डिज़ाइन को हम फॉलो करते हुए यहाँ पे बना लेंगे। तो हमारा डिज़ाइन कंप्लीट हो चुका है। दो चेन लगा के नेक्स्ट जो हमारा ये डिज़ाइन का ट्रिपल क्रोशा बना हुआ है डिज़ाइन के ऊपर, यहाँ पे सेम हमें ट्रिपल क्रोशा ही बनाना है। तो देखिए इस बात का भी आपने ध्यान रखना है। देखिए डिज़ाइन के ऊपर जो हम ट्रिपल क्रोशा बनाते हैं नेक्स्ट रो में भी हमें उसके ऊपर ट्रिपल क्रोशा ही बनाना होता है। जब हम थर्ड रो में आएंगे तब हमें इसके ऊपर डिज़ाइन का जो गैप है वो बनाना है। ठीक है, नेक्स्ट गैप में भी हमने डिज़ाइन को रिपीट बना लिया है। तो देखिए यहाँ पे पहले हमारी एक डिज़ाइन थी, फिर दो हो गई और इस रो में तीन हो गई। तो इसके बाद नेक्स्ट जो हम डिज़ाइन बनाएंगे वो फोर बनाएंगे।
तो इस तरीके से हर दो रो के बाद हमारे डिज़ाइन जो है इंक्रीज़ होते चले जाएंगे। आप इसको जितना चाहें बड़ा बना सकते हो। तो वीडियो के लास्ट में आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट होती है, डिज़ाइन आपको अच्छा लगे तो लाइक कीजिए वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर ऑन कर लीजिए। Thanks for watching.